नमस्कार आदा आपने उसक्लिक के डेली राउंड अप में आपका स्वागत है आई इनदों डालते हैं आज की सुर्खियों पर इस्राइली सॉफ्ट्वेर का इस्तिमाल भारत सहित दुनिया भर की सरकारों रुआरा अक्टिविस्टों नेताओ पत्रकारों की जासूजी के लिए किया गया मौनसून सत्र विपक्षी दलों ने जमकर किया सरकार का विरोध किसानों महेंगाई की मुद्दों पर घेरा सुप्रीम कोट ने मनिपूर के कारे करता की तुरंत रिहाई के आदेश दिये गौण मुत्र से करोना ठीक नहीं होता लिखने पर लगाया था एने से और आखिर में करोना अपडेट देश में साड़े स्तीन महीने बाद 500 से कम मरीजों की मौत दुनिया भर के विबिन मीडिया संगठनों द्वारा रविवार 18 जुलाई को जारी की गई है एक जाँच रिपोर्ट में दावा किया गया है कि इस्राइली स्पाइवेर पेगेसिस का इस्तमाल करके दुनिया भर की सरकारों द्वारा प्रतीद्वन्दी निताओ, मानवा दिकार कारे करताओ और पत्रकारों की जासुझी की गई थी शुरुवात में MNST International और Paris स्थित गयर नापकारी संगठन Forbidden Stories के निशकरशों और Guardian तथा 16 आन्य मीडिया संगठनों द्वारा जाचे गए तथ्यों पर अधारित इस रिपोर्ट में दावा किया गया है कि इसराइली NSO Samhu द्वारा बेचे गए सौट्वेर का इस्तेमाल, Contact Details, Message, Photo, Email और Call Records आदी निकालने के लिए लोगों के फोन हैक करने के लिए किया गये थे इस रिपोर्ट में दावा किया गया है कि दुनिया भर में सैकडों पत्रकारों और दूसरे चर्चित लोगों के फोन टैप किये गए हैं इनमें भारत के कई लोगों शामिल हैं कुछी देर पहले दवायर द्वारा चपी विभिन खबरों में इस जासूसी के बारे में कई नए और चौकाने वाले खुलासे किये गए हैं दवायर द्वारा हासिल की गई जानकारी के इनुसार भारत के कई लोगों के फोन टैप करने के लिए भारत की कम्पनियों ने इस्राइली कम्पनी एन एसो से कहा था इस सूची में राहूल गांदी का भी नाम है और कहा गया है कि राहूल गांदी और उनके करीबी पांच लोगों के फोन 2019 चुनावों से पहले टैप किये गए थे इसके अलावा ये भी खुलासा हुआ है कि पूर्व CGI रंजन गोगोई पर यौन शोशन का आरूप लगाने वाली महिलाओ के भी फोन आरूप लगाये जाने के बाद से टैप किये जाने लगे थे दवायर ने इस सूची में अशोख लवासा का भी नाम दिया है अशोख लवासा 2019 चुनाव के दोरान चुनाव आयोग द्वारा गटित तीन लोगों की पीठ सदस्से थे जिसने बीजेपी द्वारा चुनाव आचार सहीता का उलंगन करने की बात कही थी इसके लावा इस सूची में प्रशांत किशोर और ममता बैनर जी के भतीजे अभिशेक बैनर जी का भी नाम है चौकाने वाली बात ये है कि जासूशी के रडार में सिर्फ विरोधी नहीं वलकि सरकार की तरफ वाले भी कुछ लोग शामिल है दवायर को हासिल हुई जानका पटेल जल मंत्री पर भी 2017 से 19 के बीच निगरानी रखी जा रही थी अब आए सुनते हैं वरिष्ट पत्रकार अभिसार शर्मा का इस पर क्या कहना है वायर और दुनिया की 16 अनमीडिया संस्थानों की इस खबर के मताबक इस्राइली कमपनी NSO के एक सॉफ्टवेर पेगसिस के जरिये कुछ देश अपने ही नागरिकों की जासूसी करवा रहे थी और वायर की इस खबर के मताबक भारत के 40 पत्रकारों की जासूसी कराई गई चालीस पत्रकारों के इत्फाकन इन मेंसे कई ऐसे पत्रकार हैं जो सत्ता से मुश्किल सवाल करते हैं इत्फाकन इनमें से कई ऐसे पत्रकार हैं जिन्होंने अमित शाह के बेटे जैशा के बारे में स्टोरी की थी जो अमूमन लोग डरते थे करने को इत्फाकन इन में से कई ऐसे पत्रकार हैं जो भारती जनता पार्टी की गालीबाज ट्रोल मशिनरी उनके पूरे प्रचारतंत्र को एक्सपोज करने का काम कर रहे थे इत्फाकर इनमें से ऐसे भी पत्रकार हैं जिन्होंने अडानी, अम्बानी जैसे बड़े बड़े दिगजों, उद्योग पतियों के पूरे काम पर बोलने की हिम्मत की इस्राइली कमपनी एनेसो का सम्विधान साफ तोर पर क्या कहता है मैं आपको बताता हूँ ये देखिए उन्होंने इस पूरे मुद्दे पर अपनी तरफ से एक प्रतिक्रिया जारी किया, आपके स्क्रीन्स पर ये प्रतिक्रिया दिखाई दे रही है इसमें उन्होंने कहा है कि हम ये जो सौफ्टवेर है पेगसिस सिर्फ उन्हीं सरकारों को देते हैं जिनके साथ हमारा करार है, जिनके साथ हमारा समझोता है हम ये किसी भी सरकार को नहीं देते हैं हम सिर्फ इसे सरकारों को देते हैं और इसका इस्तमाल उन लोगों के खिलाफ किया जाता है जो या तो किसी गंभीर अपराद में लगे हो या आतंकवादी गतिविदियों में लगे हो इन पत्रकारों के चेहरे देखिए सिधार्त वर्दराजन, रोहिनी सिंग, स्वाती चतुरवेदी, पौरुणजय गुहा ठाकुर्ता, M.K. वेनू ये तमाम वो पत्रकार हैं जिन्होंने सत्ता से सवाल पूछने की हिमाकत कि क्या इन में से कोई भी आपको आतंकवादी दिखाई देता है? बताईए तो पेगसस का जूट यहीं पकड़ा गया? सवाल मेरा अपनी सरकार से है, भारत सरकार ने अपने इस बयान में जो इस वकापत में स्क्रीन्स पर देख रहे हैं, उन्होंने इस पूरे मामले से पल्ला ज़ाड लिया है और इसे फिशिंग एक्सपेडिशन बताया है, यानि की मच्छी मारना एक तरह से तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चालता हूँ, इन तीन चेहरों को देखिए देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी, देश के ग्रह मंत्री आमिट्शा और देश के राश्ट्री सुरक्षा सलाकर अजीर दोभाल कल्पना कीजिए कि अगर इनके मुबाइल फोन्स में पेगसिस सॉफ्टवेर इंस्टॉल हो जाए, किसी तरह से इंस्टॉल हो जाए क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उसके बाद देश को कितना बड़ा जटका लग सकता है वो तमाम सीक्रिट्स जो इन तीनों के पास होंगे पूरी दुनिया को पता चल जाएगा या कम से कम जो लोग इन्हें टार्गेट कर रहे होंगे उन्हें तो पता चल जाएगा और वो लोग भारत विरोधी गतिविधियों में इसका इस्तमाल करेंगे इसलिए बहुत जरीरी हो जाता है कि यह जो पूरा मामला है Operation Pegasus इस बात पर संयुक्त संसदिय समिती जाच करें नमबर एक नमबर दो इस मामले की अध्यक्षता सुप्रीम कोर्ट के एक रिटाइट जज करें जो इस मामली की जाच करें क्योंकि इसका सीधा नाता हमारे देश की राष्ट्री सुरक्षा के साथ भी है बताया जा रहा है सुप्रीम कोर्ट के एक सिटिंग जज भी है यानि कि ये सरकार कथित तोर पर allegedly इन लोगों की जाच भी कर रही थी यानि कि दो मंत्री जो कि उनके अपने उनकी भी जाच कर रही थी तो मैं चाहता हूँ कि इन तमाम सवालों के जवाब ये सरकार दे क्योंकि इस पेगसिस के जरीए लोगों की जान गई है संसत का मौनसूम सत्र आज से शुरू हुआ है जो तेरा अगस तक चलेगा एक तरफ जहां सरकार की मंशा अपने नए मंत्रियों का नाम साजा प्रस्तुत करने की थी वहीं विवक्षी दल, महंगाई, किसान, अंदोलन और कोविड-19 के मुद्दो पर सरकार को घेड़ने की तयारी में रहे पुपक्षी दलों ने विरोज जताते हुए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को बोलने तक नहीं दिया जिसकी वज़े से संसत पहले तीन और फिर साड़े तीन बज़े तक स्थगित कर दी गई कॉंग्रेस के लोकसभासांसद मनीश तिवारी और जसवीर सिंग गिल ने केंद्र सरकार के कृशी कानूनों को लेकर सदन में स्थगन प्रस्ताव नोटिस दिया आम आदमी पाटी के लोकसभासांसद भगवंत मान ने भी स्थगन प्रस्ताव नोटिस दिया कॉंग्रेस सांसाद मनीकम टैगोर ने पेट्रोल डीजल की बड़ती कीमोतों और महेंगाई पर चर्चा करने के लिए सदन में कारिस्तगन नोटिस दिया सत्र शुरू होने से पहले प्रधान मंतरी ने मीडिया के मार्धियम से कहा था कि विपक्ष सरकार के जबाब भी सुने मोदी ने इस बात का भी एक से ज़ादा बार जिक्र किया कि सरकार ने इस बार कैबिनेट में दलितो और ग्रामीन परिवेश से आने वाले मंतरियों को जगा दी है विपक्ष के हंगामे के बीच सरकार के मंतरी लगातार संसत की बरंपरा और डेकुरम की दुहाई देते नजर आए इस पर कॉंग्रेस नेता शेशी धरूर ने कहा कि हमें करोना कूपरवंदन, चीन, किसानों, विरोज़गारी सहित कई मुद्धों पर चर्चा करने के लिए तैयार रहना चाहिए अगर सरकार हर दिन रचनात्मक चर्चा करने के लिए तैयार होगी तो संसत वैसे चलेगी जैसे लोग उमीद करते हैं सरकार संसत को नोटिस बोर्ड की तरह इस्तिमाल करना चाहती है इसके अलावा किसानों का प्रदर्शन भी संसत के भार शुरू होने वाला है जिसमें हर रोज दोसों किसान संसत के सतर के दोरान संसत के भार प्रदर्शन करेंगे किसानों का यह प्रदर्शन भी 13 अगस्त यानि तब तक संसत चलेगी जब तक चलेगा मरीपूर के अक्टिविस्ट पत्रकार लिचोंबम एरेंडरो को सुप्रीम कोट की ओर से बड़ी रहात मिली है सुप्रीम कोट ने लिचोंबम को ततकाल प्रभाव से रहा करने का आदेश दिया है कोट ने कहा कि उन्हें एक भी दिन के लिए जेल के भीतर नहीं रखा जा सकता उन्हें के रप्तार किया जाना अनुचेद 21 का उलंगन है जिसमें जीने का मौलिक अधिकार लोगों को प्राप्त है कोट ने आदेश दिया है कि आज शाम 5 बजे तक लिचोंबम को 1000 रुपे के निजी मुचलके पर रिहा किया जाए लिचोंबम पर आरूप था कि उन्होंने एक Facebook पोस्ट लिगी थी जिसमें कहा था कि करोना का इलाज गोवर और गौम उत्र से नहीं होगा जिसके बाद उनके खिलाफ NSA के तहट केस दर्च किया गया था इस मामले में Solicitor General Tushar Mehta ने कोट से और समय दिये जाने की मांग की वेचाते थे कि मामले की सुनवाई कल तक के लिए टल जाए लेकिन जज ने एक्टिविस्स लिचोंबम को तुरंत रिहा करने का आदेश दिया जस्टिस डीवाई चंद्रचूड और एमार शहा की बेंच ने कहा कि हमारा मानना है कि लगातार हिरासत में याचिका करता के मौलिक जीवन के अधिकार का हनन होगा लेहाजा हम ये निर्देश देते हैं कि शाम पाँच बजे तक हजार रुपे के परसनल बॉंड पर कारेकरता को रिहा किया जाए बता दें कि इस मामले में लिचोंबम की रिहाई को लेकर उनके पिता ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की थी केंदरस्वास समत्रारे दौरा आज सोंबार 19 जुराई को जा रहे हैं अकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंडों में करोना के 38,164 नए मामले दर्श किये गए हैं इसके अलावा करोना से आज 3,5 महिने बाद 500 से कम यानी 499 मरीजों की मौत हुई है जिसमें सबसे आदा 180 मरीजों की मौत केवल महराश्रे में हुई है साथ इसी पीच देश भर में करोना से पेड़ित 38,660 मरीजों को ठीक किया गया है और आक्टिव मामलों में 995 मामले कम हुए हैं देश में करोना के मामलों की संक्या बढ़कर 3,11,44,239 हो गई है जिन में से अब तक 4,14,108 लोगों की मौत हो चुकी है देश में करोना से पेड़ित 97,31 पीस दी यानि 3,38,465 मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में आक्टिव मामलों की संक्या घटकर 1,35 पीस दी यानि 4,21,665 हो गई है स्वास मंत्राली की ताज जानकारी के अनुसार देश में करोना वैक्सीन की 40,64,18,493 डोस जी जा चुकी है जिन में से 13,63,123 वैक्सीन की डोस पिछले 24 गंडों में दी गई है यूस्टिक के डेवी राउंड अप में आज बस इतना ही हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आख हमारी वैपसाइट पर जा सकते हैं हमें फेस्बुक और इस्टाग्राम पर फॉलू करें यूश्क देखने के लिए शुक्रिया